सब्सक्राइब कीजिए Learn EEE channel को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकॉन को ताकि आप देख सकें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले।
हेलो दोस्तों, Learn EEE channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त जगदीश जोशी। दोस्तों, is video में हम किसी थ्योरी के बारे में डिस्कस नहीं करने वाले हैं, बल्कि is video में हम Nikola Tesla की बायोग्राफी के बारे में डिस्कस करेंगे। हम उनके जीवन के बारे में जानेंगे कि किस तरीके से उनका जीवन रहा, उन्हें कौन-कौन से इन्वेंशन किए और किस तरीके से उनकी जो पूरी लाइफ थी वो किस तरीके से उन्होंने काटी, यानी कि कितना स्ट्रगल किया उन्होंने अपनी लाइफ में, वो सब हम is video में जानने वाले हैं। आप is video को पूरा ज़रूर देखिएगा। ये वीडियो थोड़ा सा आ, लंबा बन सकता है क्योंकि हम डिटेल में उनकी लाइफ के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपके पास अभी टाइम नहीं है तो आप is video को अभी ऑफ कर दीजिए, आप is video को बाद में देख लेना, लेकिन आप is video को पूरा ज़रूर देखना क्योंकि हम इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं तो हमें पता होना चाहिए कि Nikola Tesla की जो बायोग्राफी है, जिन्हें हम फादर ऑफ अल्टरनेटिंग करंट कह सकते हैं, तो हमें उनके बारे में पता होना चाहिए। तो अगर हम सबसे पहले अगर Nikola Tesla की बात करें तो जैसे कि हमको पता है कि Nikola Tesla जो अल्टरनेटिंग करंट जो है, हमारी Alternative Current जो है, उसका जो आविष्कार किया था वो Nikola Tesla ने किया था। यानी कि जो आज हमारे घरों में जो हम बिजली यूज कर पा रहे हैं, जो हम अपने घरों में इंडक्शन मोटरें यूज़ कर पा रहे हैं या इंडस्ट्री में इंडक्शन मोटर यूज़ कर पा रहे हैं, जो हम Transformer यूज़ कर पा रहे हैं, वो सब Nikola Tesla की ही then है। अगर हम आज उन्हें यूज़ कर पा रहे हैं तो वो उन्हीं की मेहनत का नतीजा है या उन्हीं के इन्वेंशन है जो आज हम यूज़ कर पा रहे हैं। तो आज हम इन्हीं के बारे में जानने वाले हैं, इनके पूरे जीवन के बारे में जानेंगे, इनकी पूरी लाइफ के बारे में जानेंगे कि इन्होंने किस तरीके से इस जो इतने इन्वेंशन किए वो कैसे किए और क्या-क्या प्रॉब्लम्स आई इनकी लाइफ में, वो हम सारा डिस्कस करेंगे is video में। तो सबसे पहले अगर हम Nikola Tesla की बात करते हैं तो देखिए, Nikola Tesla को मैड साइंटिस्ट भी कहा जाता था, यानी कि इन्हें एक मतलब कि पागल वैज्ञानिक भी कहा जाता था। वो हम आगे डिस्कस करेंगे कि क्यों कहा जाता था। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इनके जन्म की, तो इनका जो जन्म हुआ था वो 10 जुलाई 1856 को हुआ था, ठीक है। इनके जो फादर थे वो एक पादरी थे। पादरी मीन्स जैसे कि हमारे जो मंदिरों में पुजारी होते हैं ना, वैसे ही जो होते हैं वो पादरी होते हैं, ठीक है। तो और इनकी जो मदर थी वो काफ़ी क्रिएटिव माइंड की थी, काफ़ी मतलब कि टेक्निकल माइंड की थी। और Nikola Tesla अपनी ऑटोबायोग्राफी में बताते हैं कि जो इनकी मदर थी वो काफ़ी क्रिएटिव होने की वजह से जो Nikola Tesla मतलब कि बचपन से ही Nikola Tesla के अंदर मतलब कि टेक्निकली काम करने का काफ़ी मतलब कि इच्छा होती थी। वो प्रैक्टिकली काम करने का ज़्यादा मतलब कि उन उनके अंदर आ, मतलब वो प्रैक्टिकली कुछ भी चीज़ प्रैक्टिकली करना चाहते थे। तो ये सब चीज़ें उन्होंने अपनी मदर से सीखी है, क्योंकि उनकी जो माँ थी वो मतलब जो घरों में अगर कोई भी अप्लायंसेस ख़राब हो जाता था या फिर कोई भी अगर प्रॉब्लम आ जाती थी तो इनकी माँ ठीक कर दिया करती थी उनको। तो ये सब चीज़ें जो थी वो उन्होंने कहीं ना कहीं अपनी माँ से सीखी, वो मतलब कि ऐसा Nikola Tesla कहते हैं अपनी ऑटोबायोग्राफी में। अब जो इनके फादर थे वो पादरी थे, तो इनके फादर यही चाहते थे कि Nikola Tesla भी बड़े होकर के पादरी बने, लेकिन Nikola Tesla के मन में बिल्कुल भी पादरी बनने का बिल्कुल भी ख्याल नहीं था। Nikola Tesla क्या था, इनका जो इंटरेस्ट जो था वो साइंस में था। ये मतलब कि इन्हें साइंस से काफ़ी लगाव था, तो बचपन से ही जो थे ये काफ़ी इंटेलिजेंट थे, काफ़ी होशियार थे। तो इनका जो रुझान जो था, जो झुकाव था वो साइंस की तरफ ज़्यादा था। तो एक बार क्या होता है कि इनकी बचपन में तबीयत काफ़ी ख़राब हो जाती है। तो तबीयत ख़राब होने की वजह से जो इनके पिताजी हैं, पिताजी काफ़ी घबरा जाते हैं और घबराने की वजह से वो इनसे बोल पड़ते हैं कि चलो ठीक है, अगर आपको आ, आ, पादरी नहीं बनना है तो आप ठीक है, आप एक बार ठीक हो जाओ, ठीक होने के बाद जैसा आप चाहते हो मैं वैसा ही करूँगा। तो Nikola Tesla जो है, Nikola Tesla ठीक हो जाते हैं। ठीक होने के बाद जैसे कि इनके पिताजी ने कहा था, वो एडमिशन एक इंजीनियरिंग कॉलेज में करवा देते हैं। जो Nikola Tesla अपनी ऑटो जो इन्होंने ऑटोबायोग्राफी लिखी है अपनी, उसमें ये कहते हैं कि मुझे मतलब कि एक तरीके से विजन्स जो होते हैं, विजन्स दिखते हैं, यानी कि मुझे सपने में मतलब कि सपने में मुझे जो मैं जो भी मैं इन्वेंशन करता हूँ, मुझे इन्वेंशन जो है वो सपने में मुझे कोई आ करके बताता है और उसके बाद मैं उसको कर देता हूँ। तो कुछ लोगों का कहना ये भी था कि Nikola Tesla जो है, Nikola Tesla एक तरीके से इन इनका जो कांटेक्ट है वो एलियंस से जो मतलब कि आपने मूवी में देखा होगा एलियंस, यानी कि जो दूसरे ग्रह के प्राणी है, उनसे इनका कांटेक्ट था, तभी जा कर के ये मतलब कि ऐसे ऐसे इन्वेंशन करते थे या ऐसी ऐसी बातें ये बोलते थे जो कि उस टाइम पे असंभव सा लगता था। क्योंकि Nikola Tesla के जितने भी आविष्कार, मतलब कि जो उन्होंने उस टाइम पे आविष्कार किए थे, जितने भी आविष्कार किए उन्होंने, वो उस समय के सौ साल आगे थे, यानी कि Nikola Tesla अपने समय से सौ डेढ़ सौ साल आगे थे। तो इसलिए लोग ऐसा समझते थे कि इनका जो कांटेक्ट है वो दूसरे ग्रह के प्राणियों से है या फिर एलियन से है। Nikola Tesla के कुल ये पांच भाई थे, जिस मतलब कि पांच भाई बहन थे, जिसमें कि ये दो भाई थे और इनकी तीन बहनें थी। एक भाई की जो थी वो डेथ हो गई थी इनकी, तो ये अकेले ही बच गए थे और तीन इनकी बहन थी। 1873 में क्या हुआ था, इन्हें कोलेरा नाम का, मतलब कि कोलेरा नाम की एक बीमारी हो गई थी, जिसकी वजह से इनकी काफ़ी तबीयत ख़राब रहने लगी थी। और इनका क्या हुआ, उसके बाद जब इनकी तबीयत ख़राब हो गई और इनके जो पिताजी थे, पिताजी ने जब इनको इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन दिलाने के लिए वो राज़ी हो गए इनकी तबीयत को काफ़ी ख़राब देखते हुए, तो उसके बाद 1875 में टेस्ला को ऑस्ट्रेलियन पॉलिटेक्निक में एडमिशन दिला दिया गया। ये Nikola Tesla जो थे, इनका जो माइंड था वो बचपन से ही काफ़ी क्रिएटिव था, बचपन से ही ये काफ़ी होशियार थे। तो इसकी वजह से जो टीचर्स थे, टीचर्स भी इनसे काफ़ी खुश रहते थे और कई कई बार तो इनके क्वेश्चन ऐसे होते थे कि जिसका आंसर टीचर्स के पास भी नहीं होता था। तो इसकी वजह से इनको काफ़ी प्रॉब्लम्स आई, क्योंकि कई बार टीचर्स जब कुछ चीज़ हम आ, किसी से भी, चाहे वो टीचर हो या कोई भी हो, अगर उससे हम क्वेश्चन करते हैं और अगर उसको नहीं आता है या फिर बार बार अगर कोई स्टूडेंट किसी टीचर से क्वेश्चन करे तो वो काफ़ी इरिटेट हो जाते हैं टीचर। तो ऐसा ही इनके साथ भी होता था, इनका मतलब टीचर जो थे वो काफ़ी इरिटेट हो जाते थे। तो उसके बाद 1881 में टेस्ला जो थे वो बुडापेस्ट आ गए और बुडापेस्ट आने के बाद इन्होंने एक टेलीग्राफ की कंपनी में मतलब कि काम करने लगे। एक टेलीग्राफ की कंपनी इन्होंने ज्वाइन कर ली और वहीं पे ये काम करने लगे। उसके बाद 1884 में टेस्ला अमेरिका आ गए, क्योंकि अमेरिका में उस टाइम पे क्या था कि आ, जो टेस्ला जो थे, टेस्ला का बचपन से ही सपना था AC supply पे काम करने का। इन्होंने जो मतलब कि जैसे कि इन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी में लिखा हुआ है, इन्होंने बचपन से ही इनको एक विजन दिखते थे, बचपन से ही इनको दिखता था कि इनको क्या करना है और किस तरीके से करना है। तो इनका भी मानना था कि इनको एलियंस से मतलब कि एलियंस से ये कांटेक्ट में है और और वही सब कुछ आकर के इनको बताते हैं। उसके बाद जिस टाइम पे ये अठारह सौ चौरासी में अमेरिका गए थे, उस टाइम पे थॉमस अल्वा एडिसन, ये जो मतलब कि Nikola Tesla और थॉमस अल्वा एडिसन की जो स्टोरी है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, क्योंकि उस टाइम पे अठारह सौ चौरासी से लेकर के 1890 के बीच में एक तरीके से अमेरिका में करंट वॉर छिड़ गई थी, यानी कि करंट की लड़ाई छिड़ गई थी Nikola Tesla और थॉमस अल्वा एडिसन के बीच में। थॉमस अल्वा एडिसन को आप जानते होंगे क्योंकि थॉमस अल्वा एडिसन ने बल्ब का आविष्कार किया था और जो पहली बार इलेक्ट्रिसिटी का इन्वेंशन किया था वो भी थॉमस अल्वा एडिसन ने ही किया था, क्योंकि थॉमस अल्वा एडिसन ने डीसी इलेक्ट्रिकल सप्लाई यानी कि डीसी सप्लाई की इन्वेंशन किया था। AC supply का इन्वेंशन जो थॉमस अल्वा एडिसन थे वो नहीं कर पाए थे। तो अमेरिका में क्या था, अमेरिका में इनका पूरा का पूरा बिजनेस था थॉमस अल्वा एडिसन का। इन्होंने इन्होंने डीसी इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करके उसको ट्रांसमिट किया हुआ था, उसको ये लोग डिस्ट्रीब्यूट करते थे। लेकिन इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन जो था, इनका जो बिजनेस जो था वो ज़्यादा दूर तक फैला हुआ नहीं था, क्योंकि डीसी सप्लाई को ज़्यादा दूर तक फैलाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इसके अंदर जो है वो काफ़ी लॉसेस होते हैं। तो इसकी वजह से ये इनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी। और जब ये Nikola Tesla अठारह सौ चौरासी में जब अमेरिका गए तो उस टाइम पे इनका जो बिजनेस था वो चल रहा था, वहाँ पे डीसी सप्लाई ये इन्वेंट कर चुके थे और लोगों को डीसी सप्लाई दे रहे थे। और उस समय पे दुनिया के लिए एक तरीके से लाइट का देख पाना, इलेक्ट्रिसिटी को महसूस करना वो एक चमत्कार से कम नहीं था। तो Nikola Tesla पहले ही काफ़ी पॉपुलर थे, काफ़ी सक्सेसफुल हो चुके थे, काफ़ी आविष्कार कर रहे थे और उस टाइम पे सॉरी थॉमस अल्वा एडिसन, तो और उस टाइम पे जब Nikola Tesla अमेरिका गए तो वो बिल्कुल मतलब कि आ, एक बिगिनर थे, ठीक है। तो थॉमस अल्वा एडिसन जो थे, थॉमस अल्वा एडिसन जब आ, इन्होंने Nikola Tesla को देखा, इनको मिले जब ये, तो थॉमस अल्वा एडिसन Nikola Tesla को पहचान गए कि ये जो लड़का है ये मतलब कि काफ़ी इसके अंदर कुछ है। तो इन्होंने क्या काम किया, इन्होंने पचास हज़ार डॉलर में पचास हज़ार डॉलर में Nikola Tesla हायर लिया, यानी कि एक तरीके से आप कह सकते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट दे दिया कि जो इनकी जो प्रॉब्लम है डीसी सप्लाई की, ये इसको दूर कर दें और इसके लिए अगर ये इनकी प्रॉब्लम को दूर कर देते हैं तो इसके लिए थॉमस अल्वा एडिसन Nikola Tesla को पचास हज़ार यूएस डॉलर पे करेंगे। तो जैसे ही इन्होंने जब इन्होंने काम करना स्टार्ट किया AC supply पर, यानी कि जो फ्राडे के मतलब कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो इंडक्शन है उस पर जब काम करना स्टार्ट किया टेस्ला ने, तो तो इन्होंने पाया कि मतलब कि जो डीसी सप्लाई जो है, डीसी सप्लाई जो थॉमस अल्वा एडिसन ने पहले से ही उसको इन्वेंट किया हुआ है और डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, तो उसी पर इन्होंने काम किया। उसके बाद जो जनरेटर, जो इनका जनरेटर था उस पर इन्होंने काम किया। तो कुल मिलाकर के जब ये फ्राडे की जो जो मतलब कि फ्राडे ने जो थ्योरी दे रखी थी उस पर जब इन्होंने काम किया तो इन्होंने जो AC supply को इन्वेंट कर दिया, जो इनका जो जनरेटर था उसी जनरेटर से AC supply को इन्वेंट कर दिया। तो इन्वेंट करने के बाद जब पैसे की बारी आई, जब थॉमस अल्वा एडिसन से Nikola Tesla ने अपने पचास हज़ार यूएस डॉलर मांगे तो इन्होंने देने से मना कर दिया थॉमस अल्वा एडिसन ने। तो जैसे ही थॉमस अल्वा एडिसन ने उनको पे करने से मना कर दिया तो Nikola Tesla को काफ़ी गुस्सा आ गया और उन्होंने निकोला इसकी थॉमस अल्वा एडिसन की कंपनी छोड़ दी। और छोड़ने के बाद वहीं से स्टार्टिंग होती है करंट वॉर की।
तो उसके बाद अठारह सौ पिचासी में, अठारह सौ पिचासी में स्टार्टिंग होती है टेस्ला इलेक्ट्रिक की, यानी कि थॉमस, जो Nikola Tesla थे वो अपनी खुद की एक लेबोरेटरी खोलते हैं, खुद की इसको नाम देते हैं वो टेस्ला, जो टेस्ला इलेक्ट्रिक। उसके बाद अठारह सौ सत्तासी में पहली बार, अठारह सौ सत्तासी में पहली बार दुनिया में AC supply डेवलप होती है, जो कि Nikola Tesla के द्वारा की जाती है, जो कि टेस्ला इलेक्ट्रिक कंपनी जो है वो जो Nikola Tesla ने बनाई थी वो करती है। अब देखिए अठारह सौ सतासी में ही, अठारह सौ सतासी में ही Induction Motor और Transformer, इन दोनों का आविष्कार भी टेस्ला के द्वारा किया जाता है। जो आज हम Induction Motor जो यूज़ करते हैं या फिर जो हम Transformer जो यूज़ करते हैं वो भी Nikola Tesla की ही then है। तो Nikola Tesla जो थे उनको जैसे ही उन्होंने मतलब कि AC supply इन्वेंट इनका, इसका इन्वेंशन किया, तो जो वो AC supply थी वो काफ़ी हाई वोल्टेज में थी। तो उस वोल्टेज को इन्हें कंट्रोल करने के लिए एक Transformer की ज़रूरत पड़ी। तो इसके बाद इन्होंने Transformer का आविष्कार किया, उस वोल्टेज को स्टेप डाउन किया। डाउन करने के बाद उसके बाद जैसे ही उस वोल्टेज को इन्हें मतलब कि काफ़ी दूर तक ले जाना होता था, तो उसके लिए भी इन्होंने स्टेप अप और स्टेप डाउन के लिए Transformer इन्वेंट किए। सेम इसी तरीके से इन्होंने Induction मोटरों का आविष्कार किया और भी काफ़ी आविष्कार किए इन्होंने। तो जैसे ही इन्होंने Transformer का आविष्कार कर दिया और इनके लिए जो AC supply था, AC supply को मतलब कि मीलों दूर भी ले मतलब कि ले जाना काफ़ी आसान हो गया, अगर हम कंपेयर करें थॉमस अल्वा एडिसन के डीसी सप्लाई से। तो जैसे ही थॉमस अल्वा एडिसन को ये पता लगा कि Nikola Tesla ने AC supply का आविष्कार कर दिया है और AC supply का आविष्कार करने से इनको मतलब कि काफ़ी मतलब वो पॉपुलर मतलब थोड़ा बहुत पॉपुलर होने लगे, क्योंकि जब लोगों को दिखने लगा कि हाँ भाई मतलब एक मतलब कि ऐसी भी इलेक्ट्रिसिटी है जिसको हम मीलों दूर तक ले जा सकते हैं और मतलब हम यहाँ पे अगर उसको जनरेट कर रहे हैं तो हम यहाँ से उसको मीलों दूर तक ट्रांसमिट कर सकते हैं और लोगों तक डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो लोगों का जो रुझान है, लोगों का जो मतलब कि एक तरीके से ध्यान जो है वो Nikola Tesla की तरफ जाने लगा। तो जिससे थॉमस अल्वा एडिसन काफ़ी चिढ़ गए और चिढ़ने के बाद इन्होंने क्या काम किया, इन्होंने Nikola Tesla को नीचा दिखाने के लिए या Nikola Tesla की जो AC supply है उसको बंद करने के लिए जितना वो कर सकते थे, यानी कि जितना उसको मतलब कि ख़त्म करने के लिए जो कुछ भी वो कर सकते थे उन्होंने सब कुछ किया। ठीक है, तो उसके बाद क्या हुआ, इन दोनों के बीच में करंट वॉर छिड़ गई, एक तरीके से करंट की लड़ाई छिड़ गई। ठीक है, एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए, एक दूसरे का बिजनेस को नीचा दिखाने के लिए या फिर एक दूसरे के एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस लोगों को गिनाने में एक करंट वॉर छिड़ गई। तो अब Nikola Tesla इन्होंने इन्वेंशन तो कर दिया, मोटर भी बना दी, Transformer भी बना दी, AC supply को जनरेट भी कर दिया, लेकिन इनके पास जो थी वो पैसे की काफ़ी कमी थी। पैसे की कमी होने की वजह से इन, इनको क्या काम करना पड़ा, इनको जो कि जो कि एक कंपनी थी जॉर्ज वेस्टिंग हाउस, इन्होंने क्या काम किया, इन्होंने Induction Motor और Transformer इनको साठ हज़ार यूएस डॉलर में ख़रीद लिया और ढाई डॉलर की रॉयल्टी दी, यानी कि मतलब कि अगर इनका कोई भी हाउस पावर, मतलब कि अगर एक हाउस पावर की अगर इनकी मोटर बिकती है तो उसमें ढाई डॉलर की रॉयल्टी मिलेगी इसको, क्या कहते हैं, Nikola Tesla को, ठीक है। तो ये इसको मतलब कि इनको इसका जो डिज़ाइन थे, डिज़ाइन इन्होंने जॉर्ज वेस्टिंग हाउस ने ख़रीद लिए और इसको साठ हज़ार डॉलर में Nikola Tesla को बेच दिया, मतलब Nikola Tesla ने इनको बेच दिया गया। और उस टाइम पे आप समझ सकते हैं कि अठारह सौ सतासी में, यानी कि उन्नीसवीं शताब्दी में साठ हज़ार यूएस डॉलर कितने मतलब कि एक बहुत बड़ी रकम थी। तो अब जैसे ही इनका ये ख़रीदा इन्होंने और इनका बिजनेस का बढ़ने लगा, तो यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया थॉमस अल्वा एडिसन से करंट वॉर छिड़ गई। अब अठारह सौ नब्बे में क्या हुआ, अठारह सौ नब्बे का जो दशक था उस टाइम पे थॉमस अल्वा एडिसन क्या काम करने लगे, Thomas Alva Edison Nikola Tesla की AC supply से लोगों को लोगों को इन्होंने इतना डरा दिया कि लोगों के मन में एक तरीके से AC supply का एक तरीके से खौफ पैदा हो गया। क्योंकि ये क्या करवाने लगे, ये थॉमस अल्वा एडिसन की AC supply से जानवरों को मरवाने लगे और इंसानों को मर, जो मतलब कि इंसानों को जैसे कि जलाया जाता है तो उस टाइम पे जो शव थे, यानी कि जो डेथ बॉडीज़ थी, उनको भी AC supply से ही जलाया जाने लगा। और वो इतना भयंकर था कि लोगों के मन में AC supply की एक मतलब कि ऐसी छवि बन गई जिससे कि लोग इस AC supply से डरने लग गए। लेकिन जॉर्ज वेस्टिंग हाउस का भी साथ था पूरा Nikola Tesla के साथ, तो जिसकी वजह से इन इन्होंने काफ़ी साथ दिया Nikola Tesla का। और इन्होंने एक मतलब कि सेमिनार टाइप का रखा और उसमें लोगों को AC supply से इंट्रोड्यूस करवाया। उसमें इंट्रोड्यूस करवाने के बाद लोगों को उसके फ़ायदे बताए और फ़ायदे बताते ही लोगों को भी समझ में आने लगा। और धीरे धीरे हुआ क्या, लोगों ने AC supply को अपना लिया और थॉमस अल्वा एडिसन की जो डीसी सप्लाई थी वो धीरे धीरे ठप होने लगी। अब 1890 में 1890 में टेस्ला ने Tesla Coil बनाई और एक मतलब कि 1890 में ही इन्होंने इसका पेटेंट अपने नाम करवा लिया। 1890 में ही इन्होंने वायरलेस ट्रांसमिशन बनाया था, तो इसका भी पेटेंट इन्होंने अपने नाम कर लिया। तो अब अठारह सौ पचानवे आया, तो अठारह सौ पचानवे में जो टेस्ला, इनका जो बचपन से ही जो सपना था वो क्या था कि ये नायग्रा फॉल्स जो है अमेरिका में, नायग्रा फॉल्स में हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट लगाएंगे। तो सेम अठारह सौ पचानवे में इन्होंने जो नायग्रा फॉल्स है, नायग्रा नायग्रा फॉल्स का एसी हाइड्रोलिक पावर जो पावर प्लांट है वो इसका डिज़ाइन कंप्लीट किया और डिज़ाइन कंप्लीट करते ही इन्होंने इसको डिज़ाइन भी कर दिया, ठीक है। और अमेरिका की एक सिटी है बुफेलो, बुफेलो सिटी दुनिया की पहली ऐसी सिटी थी जहाँ पे AC supply से मतलब कि वो सिटी AC supply से चलने वाली पहली सिटी बनी, यानी कि बुफेलो सिटी जो थी वो अमेरिका की पहली सिटी बनी जो कि AC supply से चली। उसके जो अप्लाइंसेस थे उसमें जो आप जो बल्ब था या फिर और इंडक्शन मोटरें थी और जो जितने भी इंजन कह लीजिए आप, वो सभी चलने वाली जो मतलब कि AC supply का जो यूज हुआ मतलब कि कस्टमर के द्वारा, वो बुफेलो सिटी पहली सिटी थी। तेरह मार्च अठारह सौ पचानवे में क्या हुआ कि इनकी लैब में आग लग गई, जिसकी वजह से ये काफ़ी मतलब डिप्रेशन में चले गए और 1915 से लेकर के 1925 तक ये मतलब कि एक तरीके से कंगाली के दौर पे आ गए। इनका देखिए Nikola Tesla बचपन में जब ये अमेरिका आए थे, अमेरिका जब ये स्टार्टिंग में आए थे तब इनके पास मतलब कि कुछ भी नहीं था, ये कुछ भी मतलब काफ़ी मतलब कि एक तरीके से जॉब ढूंढने के लिए आए थे। इनके पास कोई बैंक बैलेंस नहीं था, कोई बिल्कुल भी पैसा नहीं था। सेम जिस टाइम पे ये इनकी डेथ के मतलब कि अपने लाइफ के जब लास्ट स्टेज पे थे तो उस टाइम पे भी ये बिल्कुल कंगाल थे और इनका जो माइंड जो था वो एक तरीके से मतलब कि पागलों की तरह ये बिहेव करने लगे थे, जिसकी वजह से इनको भी पागल मतलब कि एक मैड साइंस साइंटिस्ट कहा जाने लगा। और इनके अंदर मतलब कुछ अजीबो-गरीब आदतें भी मतलब कि आखिरी दौर में भी थी, लेकिन पहले भी दिखाई देती थी, लेकिन आखिरी जब इनकी अपनी लाइफ के ये आखिरी दौर में थे तब भी आ, ये दिखाई देने लगा। तो वो कैसे दिखाई देने लगा कि इनको मतलब औरतों से ये काफ़ी दूर भागते थे और ज्वेलरीज इनको मतलब कि जो लेडी ज्वेलरीज होती है वो बिल्कुल भी इनको पसंद नहीं थी। और जैसे कि कपूर जो होता है, कपूर कपूर से इनको काफ़ी एलर्जी थी और ज़्यादा भीड़ भाड़ जो मतलब भीड़ भाड़ भरी जो इलाके होते हैं वहाँ इनको जाना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। तो ऐसी कुछ आदतें थी। और जब इनका जो लास्ट स्टेज जब आई, जब ये डेथ की बिल्कुल कगार पे थे या फिर जब इनका मतलब कि जिस ईयर में इनकी डेथ हुई उससे दो चार साल पहले, तो उस टाइम पे भी इनका जो मतलब कि इनके पास जिस होटल में ही रहते थे उस होटल को पे करने के तक इनके पास पैसे नहीं होते थे। तो आप समझ सकते हैं एक ऐसा साइंटिस्ट जिसने हमें इतना कुछ दिया, उसके जो आखिरी दिन थे वो आखिरी दिन उनके कैसे कटे आप समझ सकते हैं। तो सात जनवरी 1943 में इनकी डेथ हो गई थी और जो आज के टाइम में जो मैग्नेटिक फील्ड जो है, मैग्नेटिक फील्ड की यूनिट भी टेस्ला के नाम पर ही रखी गई है। और जो इनका जो मतलब एक इतना बड़ा साइंटिस्ट और इतने बड़े साइंटिस्ट का मतलब कंगाली के कगार पे आ जाना, या फिर आप कह सकते हैं कि एक जो जिस होटल में ये रहते थे उस होटल को पे करने तक के इनके पास पैसे ना होना, आखिर ऐसी नौबत आई क्यों? तो देखिए, Nikola Tesla का एक सपना था। Nikola Tesla ने सोचा कि वो मतलब कुछ ऐसा बनाएंगे, कुछ ऐसा करेंगे जिसकी वजह से पूरी दुनिया को फ्री में इलेक्ट्रिसिटी दी जा सके, यानी कि ये वायरलेस इलेक्ट्रि मतलब इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन का इनका प्रोजेक्ट ये तैयार कर रहे थे। तो इसके लिए इन्होंने क्या काम किया, एक बहुत बड़ा टावर बनाया। टावर बनाने के बाद उसमें ऊपर इन्होंने एक कॉइल मतलब कि जिससे जिसका ना जिसको इन्होंने Tesla Coil का नाम दिया, वो कॉइल बनाई। कॉइल बनाने के बाद ये चाहते थे कि वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी को वायरलेस तरीके से ट्रांसमिट किया जा सके। हालांकि इस प्रोजेक्ट पे आज भी काम चल रहा है, ये प्रोजेक्ट आज तक सक्सेस नहीं हुआ। तो इनका जो जितना भी जमा पूंजी इनके पास थी, जितना भी पैसा इनके पास था, वो सारा का सारा पैसा इनका उसमें लग गया। और जो इन्वेस्टर्स थे, जिन लोगों ने टेस्ला को मतलब कि टेस्ला की टेस्ला की कंपनी में जो बंदे जिन या फिर टेस्ला की कंपनी के लिए या फिर जिन लोगों ने टेस्ला पर इन्वेस्ट किया हुआ था, जब उन लोगों को ये दिखा कि मतलब उन लोगों को जब टेस्ला ने उन लोगों को ऐसा कुछ भी नहीं बता रखा था कि ये जो प्रोजेक्ट है इस प्रोजेक्ट से क्या होने वाला है या फिर इस प्रोजेक्ट से वो फ्री में इलेक्ट्रिसिटी लोगों को आ, मिलेगी, इसका एडवांटेज ऐसा कुछ भी नहीं बता रखा था इन्वेस्टर्स को। तो जब उन इन्वेस्टर्स को पता लगा कि टेस्ला ये चाहते हैं कि इस टावर्स के बनने के बाद वो फ्री में इलेक्ट्रिसिटी लोगों तक पहुंचाएंगे, तो उनको आ, कुछ भी प्रॉफिट नहीं दिखा। तो उन लोगों ने क्या काम किया, उन लोगों ने अपने जो पैसा जितना भी लगा रखा था उन्होंने वो सारा का सारा वापस ले लिया और अपने जो आ, साथ दे रहे थे वो Nikola Tesla का, वो साथ उन्होंने छोड़ दिया। तो जिसकी वजह से क्या हुआ कि उनका जो प्रोजेक्ट जो था, जो उनका सपना था वायरलेस ट्रांसमिशन का, वो बीच में ही रुक गया। और बीच में ही रुकने के बाद जो टेस्ला की जितनी भी जमा पूंजी थी वो पहले ही ऑलरेडी लगा चुके थे उसमें, और Nikola Tesla बिल्कुल कंगाली की कगार पे आ चुके थे। तो दोस्तों ये थी एक जीवन कथा एक ऐसे साइंटिस्ट की जिसने हमें इतना कुछ दिया। आज हम जो इलेक्ट्रिसिटी यूज़ कर पा रहे हैं, जो आज हमारी इतनी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज चल रही हैं और दुनिया भर में, हमें इंडिया की बात नहीं कर रहा या अमेरिका की बात नहीं कर रहा, दुनिया भर में जो आज जितनी भी देश मतलब कि जो भी लोग देश तरक्की कर रहे हैं, वो एक तरीके से Nikola Tesla की ही वजह से कर रहे हैं, क्योंकि निकोला मतलब कि जिस देश में अगर मान के चलिए अगर हमारा इंडिया या कोई भी कंट्री अगर वो 24 फोर आवर्स अगर इलेक्ट्रिसिटी अपने देश के हर एक एरिया में अगर दे देती है तो उस देश को मतलब कि डेवलप होने से कोई भी नहीं बचा सकता या फिर कोई भी नहीं रोक सकता। तो किसी भी कंट्री का डेवलप होने में उस देश की इलेक्ट्रिसिटी का बहुत बड़ा रोल होता है, वो आप समझ सकते हैं। एक बार इंडिया में कुछ टाइम साल पहले आपने देखा होगा कि दो चार दिन के लिए ग्रिड फेल हो गया था, तो दिल्ली जैसे दिल्ली के आसपास वाले कुछ राज्यों में इलेक्ट्रिसिटी एक दो दिन के लिए नहीं आई थी, तो करोड़ों रुपए का लॉस हो, हो गया था। तो आप समझ सकते हैं कि हमारी लाइफ में इलेक्ट्रिसिटी कितना इम्पोर्टेंट रोल निभाती है। तो इसी चीज़ का इन्वेंट किया था Nikola Tesla ने, और उनकी जो मतलब कि शुरुआती दिन थे और जो आखिरी दिन थे और जो उनकी पूरी लाइफ थी कैसे कटी वो आप आ, जान चुके हैं। तो I hope कि आपको ये video पसंद आई होगी। अगर आपको ये video पसंद आई तो प्लीज़ आप is video को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये video कैसी लगी। आप ज़्यादा से ज़्यादा is video को अपने फ्रेंडों में भी ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी Nikola Tesla के बारे में पता लग सके। और आप कमेंट करके हमें प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कि आपको ये video कैसी लगी, क्योंकि आपके लाइक्स कमेंट्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं और हम भी मोटिवेट होते हैं आपके सभी कमेंट्स, लाइक्स और शेयर देख करके। तो जल्द मिलते हैं अपनी नेक्स्ट video में। और अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और जो बगल में बेल आइकॉन है उसे भी ऑन कर लीजिएगा ताकि आप हमारी कोई भी video मिस ना कर दें। ओके, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, जल्द मिलते हैं अपनी नेक्स्ट video में।